नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar29 और मैं हूं आपके साथ छवि। सिंगरौली चितरंगी में एसडीएम के जूते का मानवीय दृष्टि से महिला द्वारा लेस बांधने के वायरल फोटो के बाद मुख्यमंत्री द्वारा हटाए जाने के मामले पर हो रही चर्चा पर अभी विराम भी नहीं लगा था कि डिग्री कॉलेज बैढ़न में निरीह बच्चियों से अमानवीय तरीके से कई टन वजनी हाथों से रोलर चलवाकर खो खो ग्राउंड के मरम्मत करवाने का फोटो व वीडियो वायरल होने का एक और मामला सामने आया है। वीडियो वायरल होने के बाद महाविद्यालय प्रबंधन के ऊपर कई तरह के सवाल उठने लगे हैं। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता के लिए आयोजन के लिए जारी लाखों रुपए के बजट में हेराफेरी करने महाविद्यालय प्रबंधन ने खो खो ग्राउंड के मरम्मतीकरण का कार्य मजदूरों व अन्य संसाधनों से करवाने के बजाय निरीह बच्चियों से करवा रहे हैं। गौरतलब हो कि डिग्री कॉलेज में 29 जनवरी से दो दिवसीय राज्य स्तरीय पुरुष खो खो प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। प्रतियोगिता में प्रदेश के आठ संभाग के सैकड़ों खिलाड़ी भाग लेंगे। प्रतियोगिता के सफल आयोजन के लिए आयोजक डिग्री कॉलेज को लाखों रुपए का बजट भी जारी हुआ है, जिसमें ग्राउंड मरम्मत से लेकर खिलाड़ियों के खाने पीने व ट्रॉफी आदि की सारी व्यवस्था शामिल है। लेकिन आयोजक डिग्री कॉलेज बैढ़न प्रबंधन ने बजट को बचाने ग्राउंड मरम्मतीकरण का कार्य मजदूर व अन्य संसाधनों से कराने के बजाय कॉलेज की निरीह छात्राओं से कई टन वजनी रोलर को चलवाकर ग्राउंड मरम्मत का कार्य करने का फोटो और वीडियो वायरल हुआ है। वायरल वीडियो में दर्जनों बच्चियां जैसे तैसे वजनी रोलर को उठाकर आगे पीछे करते हुए दिख रही हैं। डिग्री कॉलेज बैढ़न में आयोजित राज्य स्तरीय पुरुष खो खो प्रतियोगिता के आयोजन से जहां सिंगरौली जिले का सम्मान बढ़ा है, वहीं मेजबान डिग्री कॉलेज द्वारा बच्चियों से रोलर चलवाकर खो खो ग्राउंड का मरम्मत करवाने के अमानवीय कृत्य का वीडियो वायरल होने से जिला शर्मसार भी हो रहा है। बच्चियों से रोलर चलवाकर खो खो ग्राउंड का मरम्मत करवाने के वायरल वीडियो की सच्चाई क्या है, ये जांच के बाद ही पता चलेगी। लेकिन वायरल वीडियो के बाद महाविद्यालय की भूमिका पर कई सवाल उठ रहे हैं। समाज सेवियों सहित कई संगठनों ने वीडियो की जांच कर कार्रवाई की मांग की है।